जो तिश शास्त्र की है कशाखा अंक शास्त्र के जरिये बिना जन्म कुंडली के भी भूत भविश और वरतमाद जना जा सकता है। गडित के आंकों से आप जान सकते हैं कि आपका आने वाला समय कैसा होगा आपका जीवन कैसा होगा किस से आपकी मित्रता होगी किस विक्ती से आपकी शतुरता साथी आप और भी बहुत कुछ जान सकते हैं तो चलियांग शास्तर से जानते हैं आपके लिए एच का दिन कैसा भाग ये लेकर आ रहा है मुलांक एक मुलांक एक के जातक आज व्यापार के नजरिये से दिन सामान नहें कारिशेत्र में महनत अधी और परिणाम कम मिलेंगे किसी कर्मचारी के साथ बहस हो सकती है अपने क्रोध पर काबू रखना है जीवन साथी के साथ अनबन भी होने के असार उपाय करें गायतरी मंत्र का जाब करें मुलांक दो मुलांक दो के जाय तक आज कार शेत्र में काम की अधिकता रहेगी जिस कारण मानसिक तनाव महसूस करेंगे अपनी सेहत का ख्याल रखें वाहन चलाते हुए गती का भी ख्याल रखना दुर घटना होने की मुलांक तीन के जातक अवरेहस्पती जिके प्रतिन धित्व में आज आपको महनत अधिकरने पड़ेगी लेकिन महनत से उत्तम परिणाम मिलेंगे प्रॉपर्टी संबंध ही मामलों में निवेश करते हैं तो लाब होगा कारोबार में कोई नया प्रोजेक्ट भी मिल सकता ह परिवार के साथ आज का दिन खुशनमा भी देगा उपाय करें माथे पर केसर काति लग लगाएं मुलांग चार मुलांग चार के जा तक आज का दिन पिछले कुछ दिनों से बहतर होने वाला और आपके कुछ रुके हुए काम जो हैं वो पूरे हो सकते नौकरी में सहकर्मियों से आज आज आपको मदद मिलेगी आज आप अपने टार्गेट समय से पूरा कर पाएंगे अभिमान की भावना से दूर रहना है उपाय भी करें जों को जल में प्रवाहिट करें मुलांग पांच मुलांग पांच के जातक आज प्रॉपर्टी में किये गया निवेश्त लाब मिलता दिखरा आज बिजनेस में कुछ नई योजनाएं बनाएंगे परन्तो कोई भिरने नए सोच समझ कर लें खर्चे अधिक हो सकते हैं जिसके कारण आर्थिक स्थिती कमजोर हो सकती है उपाय करें छोटी कन्याओं को भोजन करवाएं मुलांग च्छे मुलांग च्छे के जातक जीवन साथी के साथ संबंधों में मधुरता बढ़ेगी कोई फ्रेम संबंध जीवन में दस्तक दे सकता है वाहन खरीदने के योगबन परिवार के साथ खरीदारी पर जा सकते हैं उपाय करें कोई सुगंधित इत्र लगाएं मुलांग साथ मुलांग साथ के जातक आज आपकी जिम्मेदारियां बढ़ेंगी किसी भवन निर्मार स्थल को चांच करते हुए साथानी बरतनी है यात्रा स्थगित हो सकती है आलस्ते के कारण कुछ काम अधूरे रह जाएंगे उपाय भी कर सकते हैं घर में कोई जंग लगी हुई लोहे की वस्तु हो तो उसे हटाएं मुलांग आठ मुलांग आठ के जातक आज का दिन अच्छा रहेगा धिमिगती से ही सही परन तो आपके सारे काम पूरे होंगे फैक्टर में कोई नई मशीन खरीच सकते हैं कानूनी या कूर से संबंधित मामलों में फैसला आपकी हक में होगा उपाय भी कर सकते हैं सरसों के तेल में छाया दर्शन पर शनी मंदिर में दान करें मुलांक 9 के चातक आज मांगलिक कारियों में कुछ अर्चनों का सामना करना पड़ सकता है दोस्तों के साथ लड़ाई छगड़ा होने की भी संभावना बन रही है प्रॉपर्टी में निवेश करने से आज बचना है अपने गुस्से पर भी काबू रखे निथा पने बनाए जो काम है आपके वो बिगड़ सकते हैं उपाय करें सुन्दर कांड का पाठ करें